दोसों आपने बहुत बारी एडविटीजमेंट देखी होगी कि लेकिन कि आपने कभी सोचा है कि इस दुबई टूर पैकेज के अंदर आपको क्या क्या मिलेगा आपके additional expense तो इसमें जो है नहीं जोडे जाएंगे आपके खाने पीने के खर्चे का ध्यान कौन रखेगा तो ये एक ऐसी problem है जो हर एक traveler के मन में आती है वो हो जाते हैं attract की चल है वो सब कुछ नहीं मिलता जो वो expect कर रहे थे दोस्तो दुबई सीरीज चल रही है पुराने episodes में आपको बता चुका हूँ कि कैसे आप अपनी flight के ticket को book करें सस्ते में कैसे आप सस्ता visa भी ले सकते हैं और अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप दुबई को बहु दुबई एक internationally famous city है पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर घुमने के लिए आते हैं और इसका transformation कुछ ऐसे हुआ है कि एगनम जमीन से उठकर आस्मान की उचाईयों तक दुबई एक बहुत ही खूब सुद शहर है यहां की हर एक building में कुछ खास बात है दुनिया के सबसे उच पर है जिसका नाम है बुर्ज खलीफा तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप दुबई आने की planning कर रहे हैं तो आप कैसे अपना टूर पैकेज खुद ही बना सकते हैं उसमें आपकी मदद करने वाला हूँ मैं चार राते और पांस दिन का मैं आपके लिए टूर पैकेज बनाने वाला हूँ इस सीरीस के तीन एपिसोड आएंगे और आज हम बात करेंगे कि दुबई फरस्टे में आपको कहां कापे घूमना चाहिए और मैं घूमने के साथ साथ आपको कुछ ऐसे तरीकों के बारे में बहुत ही जादा फेमस है पूरे वर्ल में इसमें ट्रेवल करने का अपना ही मजा है आप ले सकते हैं डे पास जो आपको मिलता है सिरफ बाइस द्रम में जिसकी इंडियन करंसी में कीमत होती है 385 रुपे ये एक दिन का डे पास होता है और इसमें आपको मिलती है इसका नाम है सकी दुबई दोस्तों अगर आप दुबई में मजा लेना चाहते हैं सुर्जलन जैसी बरफ का तो आपको मिल सकती है केवल और केवल सकी दुबई में यहाँ पर बहुत सारे स्पोर्ट्स जो है सकी दुबई में कराई जाते हैं इससे सनोफन, चेरलिफ राइ जाइंट बॉल, माउंटें थ्रिलर और भी बहुत सारे तो इसकी जो टिकट है आप ऑनलाइन भी बुक कर सकते हैं और आप जो है वहाँ पर जाके भी ले सकते हैं इसके टिकट की अगर मैं बात करूं तो यह पढ़ती है 255 दिरम की इसकी इंडिन करंसी में कीमत होती है 4400 लेकिन अगर आपको यह सस्ती चाहिए तो आगर आप दुबाई में है तो आप मेरे से कॉंटेक्ट कर सकते हैं आप मुझे इमेल कर सकते हैं traveltricksindia at gmail.com पे मैंने आपको बताया था मेरे एक एपिसोड में की मेरा एक फ्रेंड है यहाँ पर जो ट्रैवल एजनसी में और आप आजेगे दुबाई मॉल दुबाई मॉल जैसा कि आप जानते है वर्ल्ड के सबसे बड़े मॉल में इसका नाम आता है और यह वन अफ दो मॉस्ट पॉपलर डेसिनेशन है अक्रोस दुबर्ड पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर घुमने के लिए आते हैं और बहुत ही सुन्दर है इतनी सारी यहाँ पर आपको फिशिस मिल जाएंगी देखने के लिए और इसकी मैं अगर टिकट कॉस की बात करूँ तो इसके टिकट कॉस पढ़ती है 110 दिरम्स 110 दिरम्स अगर मैं आपको approximately idea दू तो यह पड़ेगा आपको 1850 रुपे का लेकिन आपक बहुत सारी फिशिस देखने को मिल जाएगी यह जो है इस पैकेज के अंदर ही होता है जो आपको 110 दिरम्स का पैकेज यह ओफर करते हैं उसके अंदर जो है आप Underwater Zoo और जो टनल है एक्वेरियम की उसको explore कर सकते हैं दोस्तों दुबई एक्वेरियम को explore करने के बाद आप यहां पर वर्ल्ड के tallest fountain और यह है बहुत ही जादा कमाल के अगर यह जो शो होता है हर आदे गंटे में होता है यहां पर आप जो है उसको explore कर सकते हैं रुख सकते हैं जितनी मरजी बाहर आप देख सकते हैं यह 10 मिनट का एक शो होता है बहुत ही जादा जबरदस और इसके स अगर आपको हाइट से दर नहीं लगता है तो आप बुझ खलीफा पर भी जा सकते हैं उसके प्राइजिस अलग होते हैं लेकिन उसको आपको विजट करना है सिरफ और सिरफ दिन के समय में ताकि आप दुबई का पूरन जारा देख सके तो दोस्तर यह था दुबई सीरिस का पहला एपिसोड और आपको पता लगया होगा कि आप फस्ट डे में कहां कहां पर घोम सकते हैं तो अगर आप दुबई आने की प्लानिंग कर रहे हैं या फिर आपके कोई भी फ्रेंड्स ये फैमिली मेंबर्स वें आने की कि मेरे जो भी एपिसोड जो अप्लोड होगी उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सकेगी सबसे पहले अगर वीडियो पसंद आए तो उसको जरूर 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 शेयर करें दोस्तो आप जो है आप हमको Facebook और Instagram पर भी फॉलोग कर सकते हैं